नमस्कार दोस्तों, AMS ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आप सभी बच्चों के लिए एक थोड़ी सी सेटिस्फाइंग न्यूज़ मैं कहना चाहूँगा। मैं थोड़ा सा इसे सेटिस्फाइंग क्यों बता रहा हूं कि हमें अभी भी उम्मीद है कि ऐसा हो सकता है। यस, जैसा कि आपको थंबनेल पता चल रहा है, HARYANA CET के रिजल्ट की तारीख की घोषणा सरकार ने एग्जैक्ट तारीख की घोषणा नहीं की, लेकिन सरकार ने हमें यह बता दिया कि वो रिजल्ट कब तक 110% आ जाएगा। जो आपके एचएसएससी चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी हैं, इन्होंने परसों भी एक इंटरव्यू दिया था जब इन्होंने एक न्यूज़पेपर को अमर उजाला को बयान देते हुए ये कहा था कि सीटी का रिजल्ट हम इस महीने की इस तारीख तक लॉन्च कर देंगे हर हाल में। कुछ दिन पहले वो आपकी डेट अलग थी, लेकिन इन्होंने जो कल परसों जो डेट बताई थी वो चेंज थी। आज सुबह बच्चों इन्होंने फिर से एक न्यूज़पेपर के हवाले से ये खबर हम सब तक पहुंचाई है। वो खबर क्या है कि आप सभी का जो HARYANA CET का रिजल्ट है बच्चों, वो कौन से तारीख तक आ जाएगा ये इन्होंने बताया है। तो इन्होंने आश्वासन दिया है कि हर हाल में 31 दिसंबर से पहले, 31 दिसंबर से पहले इसी साल 2022 में आपको सीईटी का रिजल्ट मिल जाएगा। सीईटी का रिजल्ट आप सभी को मिल जाएगा। और ये भी इन्होंने साथ-साथ अपडेट किया है कि आपका जनवरी एंड या फरवरी के महीने में, या तो जनवरी के आखिरी सप्ताह में या फरवरी के महीने में आप सभी को अपने मेंस की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि कुछ वैकेंसीज, कुछ पोस्ट के लिए आपके जो आवेदन है वो शुरू हो जाएंगे, आपकी तैयारियां शुरू हो जाएंगी। इनको सारे डिपार्टमेंट्स की तरफ से वैकेंसीज के बारे में आइडिया मिल चुका है, अपडेट मिल चुका है। एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ बच्चों, और आप सभी को मैंने बताया था कि एक रिवाइज्ड आंसर की कभी भी आ सकती है, तो ये बोला गया है कि भाई आपका 26 दिसंबर तक, 26 दिसंबर तक आपको रिवाइज्ड आंसर की मिलने के आसार हैं। रिवाइज्ड आंसर की जो आपको मिल जाएगी ये इन्होंने बोला है, बट एक शब्द का इस्तेमाल करके वो लिखा है शायद, तो हो सकता है 26 के बजाय 28 तक मिल जाए, बट रिजल्ट इन्होंने 110% कहा है कि एनटीए और एचएसएससी आपको 31 दिसंबर तक ये रिजल्ट प्रोवाइड कर देगी। यही इन्फॉर्मेशन के साथ मैं आपको ये अपडेट दे रहा हूं और आने वाली अपडेट्स भी आपको ऐसे ही पता चलती रहेंगी। जिसको इन चीज़ों को देखना है वो आराम से न्यूज़पेपर्स पढ़ते रहे, वहीं से आपको भी जानकारी मिलती है, हमें भी जानकारी मिलती है। Thank you very much, जय हिंद।